नमस्कार, मैं दीप्ति आज लेकर आई हूँ मुगलई पराठा की बहुत ही टेस्टी और यूनिक सी रेसिपी, जो फटाफट से बन जाता है। और इस सर्दियों के मौसम में आप इसको ना हफ़्ते में अगर दो बार, तीन बार भी बनाकर खाएँगे ना तो भी आपका मन नहीं भरेगा। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं और ये मेरी बेटी की भी बहुत फेवरेट रेसिपी है। अभी मैं थोड़ा सा बिज़ी थी तो वो बार बार मेरे से पूछ रही थी कि आप बना दो तो मैं एग लेकर आ जाऊँ। तो मैंने सोचा चलो बनाकर आज मैं उसको खिला देती हूँ और आप सबके साथ रेसिपी भी शेयर कर लूँगी। क्योंकि इस समय सर्दियाँ हैं और सर्दियों में मुगलई पराठा बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी होता है। यहाँ मैंने गेहूँ का आटा लिया, उसमें डाला आधा चम्मच नमक। मैंने यहाँ पर दो कप गेहूँ का आटा लिया है, उसमें आधा चम्मच नमक डाला है और साथ में डाला है मेल्ट करके घी। इस पराठे को मैं ऑयल में सेकूँगी, लेकिन जब मैं इसको लगा रही हूँ आटे को तो मैं यहाँ पर घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। सर्दियों का मौसम है और अगर आप घी से सेक देंगे तो पराठा अगर थोड़ी देर रखा रहा तो वो खाने में अच्छा नहीं लगता है बच्चों को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सॉफ्ट सा आटा लगा लिया है और इसको रख देंगे सेट होने के लिए। जब भी आप इस तरह से कोई भी पराठा वगैरह बनाएँ या पूड़ियाँ बनाएँ तो आटे को पहले से लगा कर रख दें, इससे आटा सेट हो जाता है और फिर बाकी की तैयारी हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं फ्रिज में बेटू ने अंडे कहाँ ला कर रखे हैं, क्योंकि इस समय वो ट्यूशन पढ़ रही हैं तो मैं उनको टोकूँगी नहीं जाकर। सर यहीं पढ़ा रहे हैं तो मैंने देखा फ्रिज में रखे थे अंडे, यहाँ पर तीन कच्चे अंडे हैं। तो इसमें ना पाँच से छः पराठे आराम से बनकर तैयार हो जाएँगे। तो हम यहाँ पर एक ऐसा गहरा बर्तन लेंगे जिसमें हम इन अंडों को बहुत अच्छे से फेंट सकें। तो मैंने यहाँ पर कच्चे अंडे तोड़ कर डाले हैं इस हांडी में। इसमें ये बहुत अच्छे से फेंटते हुए बन जाएँगे। तो आपको अगर सर्दियों में कुछ नहीं समझ में आ रहा है या फिर बच्चों को लंच बॉक्स में देना है, सुबह नाश्ते में बनाना है, तो आप ये मुगलई पराठा बना सकते हैं। सामग्री भी बहुत ज़्यादा नहीं लगती है और सर्दियों में जो लोग अंडा वगैरह खाते हैं तो उनके घर में तो ट्रे नॉर्मली रखी ही रहती है। तो यहाँ पर थोड़ी सी हरी मिर्ची डाल रही हूँ मैं, क्योंकि उसको तीखा लग जाएगा। बाकी की मैं बाद में ऐड कर लूँगी जब मैं अपने लिए और हस्बैंड के लिए बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने प्याज डाला है थोड़ा ज़्यादा मात्रा में महीन कट करके, और वैसे ही मैंने यहाँ पर ढेर सारा हरा धनिया लिया है और कोई मसाला इसमें मैं ऐड नहीं करूँगी। ये इसी से बहुत ही सिंपल और इजी सा बनता है, पर बहुत ही टेस्टी बनता है। तो बस यहाँ पर जाएगा थोड़ा सा नमक। नमक हमने आटे में भी डाला है और इसमें भी। तो ऐसा है ना, नमक को थोड़ा सा लाइट रखिएगा, क्योंकि अगर कच्चे अंडे में नमक चढ़ता हुआ हो जाएगा तो फिर वो टेस्टी नहीं लगता है खाने में। तो यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है और अब हम इसको इतना अच्छे से फेंटेंगे जब तक ये बहुत अच्छे से फ्लफ़ी नहीं हो जाता है। तो इसको जो फेंटने की सीक्रेट होती है वो यही होती है, जितना फ्लफ़ी होगा ये उतने अच्छे से मुगलई पराठे के अंदर जाकर पकेगा और स्टीम होगा। तो इसको मैंने बहुत अच्छे से फेंटा है लगभग तीन से चार मिनट के लिए।
आप नॉर्मली ऑमलेट भी बनाते हैं तो भी आप अंडे को इसी तरह से अच्छे से फेंटिए। इससे अंडा बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाता है और जब आप ऑमलेट बनाएँगे तो वो खूब फूला फूला सा, बढ़िया सा, सॉफ्ट सा बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर इसको हम अच्छे से फेंट लेते हैं। मैं जब भी बनाती हूँ ना तो इसको बहुत अच्छे से फेंटती हूँ जब तक ये झागदार इस तरह से फेने वाला नहीं हो जाता है। तो इस तरह से आप बहुत अच्छे से इसको पहले फेंटें और इसको मैंने रखा है साइड में और फटाफट से बना लेती हूँ मुगलई पराठों के साथ खाने के लिए मैं चटनी। तो यहाँ पर मैंने चटनी में क्या-क्या लिया है, ये चटनी मैं अक्सर बनाती हूँ और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। आपको जब भी बनानी हो सर्दियों में आप इसे बनाइए और स्टोर करके भी रख लीजिए फ्रिज में, ये आराम से दो से तीन दिन चल जाती है। तो यहाँ पर ली है मैंने अदरक, एक छोटा सा प्याज, चार पांच कलियाँ लहसुन की और साथ में जो हरी मिर्ची रखी थी वो मैं यहाँ पर डाल देती हूँ। ढेर सारा धनिया, टमाटर, नमक। आप यहाँ पर फ्लेवर के लिए थोड़ा सा जीरा भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें डालने के बाद मैंने टमाटर को कट कर लिया है और ये देसी टमाटर है इसलिए बढ़िया से खट्टे खट्टे लगते हैं जब इसकी चटनी बनकर तैयार होती है। नॉर्मल जब आप गर्मियों में इसकी चटनी बनाएं तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर आधे नींबू का रस डाल सकते हैं, इससे बढ़िया सा कलर आता है धनिए का। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ नमक, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लीजिए और बस लगाइए ढक्कन मिक्सी के जार का और इसको फटाफट से पीस लीजिए। तो चलिए यहाँ पर इसको पीस लेते हैं। और अब हमारा आटा भी सेट हो गया है। तो मैंने साइड में गैस में तवा रख दिया था, तवा गर्म हो रहा है, तब तक यहाँ पर हमारी चटनी बन जाएगी। तो यहाँ पर चटनी पिस गई है और इसको रख देते हैं बंद करके मिक्सी को साइड में और चटनी को नीचे रख लेते हैं। तो अभी ये खाई जाएगी इसलिए मैंने इसको टिफ़िन वगैरह में निकाल कर नहीं रखा है, मैंने इसी तरह से इसको रख लिया है। अब मुगलई पराठा को जो बेलने का सीक्रेट होता है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर हमें आटे का पेड़ा थोड़ा सा बड़े साइज का लेना है, क्योंकि आप इसको बड़े साइज का बनाएंगे तो पतली सी रोटी मिलेगी और जब ये मुगलई पराठा भरेंगे आप इसके अंदर ऑमलेट को ना, ये जो हमने अंडे का बैटर बनाकर रखा है तो वो बहुत अच्छे से इसमें फैलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं पतली सी रोटी बना रही हूँ। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कितना पतला और कितना बड़ा बनाना चाहते हैं। तो इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और अब हम क्या करेंगे, किनारियों को चिपका देंगे। आपको अगर पहली बार आप बना रहे हैं तो आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी लगाकर चिपका सकते हैं। मैं इसी तरह से दोनों हाथों के बीच में ऐसी चुटकी बनाते हैं ना जैसे, तो बस पहली उंगली और अंगूठे से इसको इस तरह से दबाते जाइए और ये बहुत अच्छे से सील हो जाता है। अब साइड का कॉर्नर हम खुला छोड़ देंगे और इसमें हम इस अंडे के बैटर को भरेंगे। तो ये देखिए मैं किस तरह से भर रही हूँ। इजी है, बस थोड़ी सी सावधानी रखिएगा, आप भी इसको आसानी से बना सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने इस तरह से उठाकर इसको सील कर दिया है, ये देखिए। तो बैटर को थोड़ा सा खिसका दीजिए और उसके बाद ये जो हिस्सा है इसको भी हम सील कर देंगे। ये देखिए पैक कर दिया और अंदर जो हमारा बैटर है कच्चे अंडे का वो अच्छे से जाकर पूरे में फैल गया है। अब आप इस तरह से एक फोक लीजिए और बढ़िया सा इसको इस तरह से सील करते जाइए। इससे डिज़ाइन भी बहुत अच्छी बन जाएगी और हमारा जो ये मुगलई पराठा है वो भी बहुत अच्छे से सील हो जाएगा। जो ट्रेडिशनल मुगलई पराठा बनाया जाता है वो मैदे से बनाया जाता है, पर मैं यहाँ पर गेहूँ के आटे से तैयार कर रही हूँ ताकि ये थोड़ा सा हेल्दी रहे। और कच्चा अंडा तो सर्दियों में बच्चों के लिए हेल्दी होता ही है। तो ये देखिए मैंने तवा पहले से ही रख दिया था, तो ये कितना बढ़िया सिक गया है। और बस इसके ऊपर हम ऑयल डालते जाएँगे और गर्मियों में जब आप बनाएं तो आप इसको घी के साथ बना लीजिए। वैसे सर्दियों में इसको आप इसी तरह से ऑयल के साथ सेकिए। तो ये देखिए बढ़िया सा हमारा पराठा तैयार हो गया है और कहीं से भी ये खुल नहीं रहा है कि ऑमलेट बाहर निकल कर आ जाएगा, कुछ भी नहीं होगा, ये बहुत अच्छे से बन जाता है। आप इसको सर्दी के मौसम में बच्चों को बना कर दीजिए, उन्हें बहुत पसंद आएगा। और लीजिए यहाँ पर हम थाली लगा देते हैं क्योंकि गरम-गरम बच्चों को अच्छा लगता है। तो मैं एक-एक करके सेकती जाऊंगी और मैं बेटी को देती जाऊंगी। तो मैंने ये गाजर और मूली का अचार अभी बनाया था दो दिन पहले, तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गाजर मूली का अचार भी रख दिया है। इसकी रेसिपी मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। ये टेन मिनट में बनने वाला बहुत ही इजी और सिंपल सा अचार है, जिसको आप दस मिनट में बनाइए, बिना धूप में दिखाए और आराम से स्टोर करके खाइए। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा ये टेस्टी सा मुगलई पराठा तैयार है। कितने अच्छे से अंडा अंदर जाकर पक गया है। तो चलिए बिटिया रानी को थाली लेकर चलते हैं। आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।